आपके NCERT बायोलॉजी में टोटल तीन फैमिली दी हुई है जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चाहे आप बोर्ड के एग्जाम देने वाले हों, चाहे आप नीट का एग्जाम देने वाले हों, या फिर कोई भी एग्जाम देने वाले हों, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसके लिए ट्रिक है फसल, यानी कि आपके NCERT में तीन फैमिली दी हैं जो कि है फेबेसी, सोलेनेसी एंड लिलिएसी। तो आपको इस ट्रिक से याद रहेंगे। अब हम तीनों के बारे में बात करेंगे। पहली बात तो है कि ये तीनों ही फैमिली बायसेक्सुअल है, तो इससे आपको याद रहेगा कि ये तीनों फैमिली बायसेक्सुअल है। पहली फैमिली यहाँ पर फेबेसी, तो इसमें क्या आता है, इसमें पल्स एंड बीन्स यानी कि इसमें दालें आती हैं और फलियाँ आती हैं, और जो इनमें इन्फ्लोरेसेंस होता है वो रेसिमोस होता है, और इनमें नॉन एंडोस्पर्मिक सीड पाए जाते हैं। अब बात करते हैं इसके एग्जाम्पल की। देखिए एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि आपसे एग्जाम्पल ही ज़्यादातर पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर इसके लिए ट्रिक है गिव मी सम सनशाइन, इससे आपको इसके सभी एग्जाम्पल याद रहेंगे। गिव से यहाँ पर है ग्राउंडनट, मी से मुलैठी, सम से ससबानिया, सन से सन हेम्प, साइन से स्वीट पी एंड आइन से होगा यहाँ पर इंडिगो फेरा। तो इस ट्रिक से आपको इसके सभी एग्जाम्पल याद रहेंगे। इसी के साथ में आपको इसका फ्लोरल फॉर्मूला भी याद रखना है क्योंकि एग्जाम में आपको ऑप्शन में ये भी दिया जा सकता है। इसके बाद यहाँ पर है सोलेनेसी फैमिली। तो इस फैमिली में वेजिटेबल्स या फिर सब्जियों को रखा गया है और इसका जो इन्फ्लोरेसेंस होता है वो साइमोस होता है और इसमें एंडोस्पर्मिक सीड पाए जाते हैं। तो एंडोस्पर्मिक और नॉन एंडोस्पर्मिक सीड क्या होते हैं और इनके लिए ट्रिक क्या है, उसके लिए भी हमने वीडियो बनाई हुई है, जल्द ही अपलोड कर देंगे। तो इसके एग्जाम्पल के लिए ट्रिक है तुम्हारी पेटू बैल का आशीर्वाद सॉलिड है। तो तुम्हारी से होगा यहाँ पर टोबैको, पेटू से पेटूनिया, बैल से बेलाडोना, आशीर्वाद से अश्वगंधा एंड सॉलिड से सोलेनेसी फैमिली। तो इससे आपको याद रहेगा कि ये सभी जो एग्जाम्पल हैं वो सोलेनेसी फैमिली के हैं। और यहाँ नीचे हमने इसका फ्लोरल फॉर्मूला भी मेंशन किया हुआ है, इसे आप नोट करके याद रख सकते हैं। और लास्ट फैमिली है लिलिएसी फैमिली। देखिए इसमें क्या खास बात होती है, इसमें पेरियंथ पाया जाता है, यानी कि इसमें छः टेपल्स पाए जाते हैं या फिर जो इनकी पंखुड़ियाँ होती हैं वो छः होती हैं। इनमें साइमोस इनफ्लोरेसेंस पाया जाता है और इनके जो सीड होते हैं वो एंडोस्पर्मिक होते हैं। चूँकि इनमें छः टेपल्स पाए जाते हैं इसलिए इन पौधों का इस्तेमाल हम सजावटी पौधों के रूप में भी करते हैं। इसका एग्जाम्पल्स हैं many plant belonging to this family are good ornamentals, यानी कि सजावटी होते हैं, जैसे कि tulip, gloriosa, source of medicine. In plant से मेडिसिन भी निकाली जाती है या फिर मेडिसिनल प्लांट भी इनमें पाए जाते हैं, जैसे कि एलोवेरा। इसके अलावा कुछ सब्जियां भी हैं जैसे कि एस्पेरागस एंड कोल्चिसिन। तो ये सभी आपको याद रखने हैं और यहाँ पे इसका जो फॉर्मूला है वो भी हमने दिया हुआ है। तो इस तरह से आपको ये तीनों फैमिली याद रहने वाली है। Thank you.